होलसेल बिसनेस कैसे शुरू करें हम सभी को अपनी जिंदगी की बेसिक जरूरतों को पूरा करना पड़ता है और इन जरूरी चीजों में रोटी, कपड़ा और मकान और बाकिस सब चीजें आती हैं आज के समय में हर कोई चाहता है कि कम दाम में उन्हें अच्छी चीज मिले, हम दुकानों पर जाते हैं और कुछ जरूरी चीजें खरीदते हैं Wholesale business के शुरुवात के लिए जरूरी जानकारियां क्या होनी चाहिए? Wholesale का business कैसे शुरू करें? Wholesale business के fail हो जाने के क्या कारण है? Wholesaler क्या होता है? ऐसा विक्रेता जो किसी सामान को bulk में retailer या ग्राहक को बेचता है, उन्हें wholesaler कहा जाता है. ये businessmen सामानों को bulk या ज्यादा मात्रा में factory या बड़ी-बड़ी manufacturing agencies से खरीते हैं और उन्हें ज्यादा मात्रा में retailers और ग्राहकों को बेच कर मुनाफ़ा कमाते हैं. Wholesaler और retailer में अंतर Wholesaler जो सामान को bulk मात्रा में बेचते हैं Wholesaler सामान को factory या बड़ी manufacturing agencies से खरीते हैं Wholesaler additional services में पैसा ज्यादा खर्च नहीं करते Wholesaler कम दाम पर सामान को retailer और ग्राहकों को बेचते हैं Ritailer Retailer सामान को कम मात्रा में बेचते हैं Retailer सामान को wholesaler से खरीते हैं रिटेलर ग्रहकों को अकशित करने के लिए additional services पर ज्यादा पैसा खर्च करते हैं। रिटेलर ज्यादा दाम पर सामान को ग्रहकों को बेचते हैं क्योंकि इसमें उनकी additional services के भी कुछ खर्च निकलने होते हैं। wholesale business के शुरुबात करने के लिए जरूरी जानकारियां wholesale business के शुरुबात में सबसे पहले market में किस सामान की demand जादा है इसकी जानकारी होना बहुत जरूरी है। manufacturing agency और factory का पता लगाना जो valid हो यानि सच में manufacturing करने वाली हो और सामान लेने पर भी उस पर returns policy सही दे देती हो। जिस भी सामान की बिक्री करनी हो उसके दाम की सही जानकारी होना बहुत जरूरी है जिसे manufacturing company उन्हें market से ज्यादा दाम पर सामान न वेज दे। wholesale business कैसे शुरू करें? market के बारे में पूरी जानकारी किसी भी business को शुरू करने के लिए जिस भी market में जाना है उसकी पूरी जानकारी जैसे किस उत्पात की मांग ज्यादा है, market में उत्पात का सही दाम क्या है, जगह से जुड़ी जानकारी कि कैसी जगह पर business ज्यादा चलेगा आदे। इनकी जानकारी होना बहुत ज़रूरी होता है, जिससे business को बढ़ाया जा सके और market में नाम कमा कर मुनाफ़ा कमाया जा सके। manufacturing factory और एजिंसियों का पता लगाना wholesalers product को खरीदने का काम manufacturing factory और एजिंसियों से करते हैं, इसलिए wholesaler को business की शुरुआत में एक सही और मान्य manufacturing factory का पता लगाना बहुत ज़रूरी है business को setup करने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है उसके लिए जगह और नाम का चयन करना जिससे उसे जाना जाए और आने वाले समय में ज़्यादा से ज़्यादा ग्राहा को उसके नाम और जगह की बज़े से उसकी तरफ आएंगे business में कानूनी मसलों से बचने के लिए उस business के नाम का एक permit ज़रूर बनवाना चाहिए जिससे उस business को कानूनी तौर पर एक माने जगह और नाम मिल सके wholesale business fail होने के कारण दाम की सही जानकारी में कमे market में सामान के दाम से आधिक दाम में बहुत मात्रा में सामान manufacturing फैक्टरियों से खरीद लेना बिना demand बाले products का business business ज्यादा मांग बाले ही चलते हैं जिनका कोई ग्रहत नहीं होता वो business कभी भी जम नहीं सकता अकाउंट management में कमे जब हमें यही नहीं पता होगा कि कितनी लागत लगी, कितनी बिक्री हुई तो net मुनाफ़े का पता कैसे चलेगा net profit का पता होना एक business को सही दिशा देने का काम करता है कुछ wholesaler, retailer और ग्रहकों को उधार सामाद दे देते हैं उसके returns से जुड़े कोई policy और सकती नहीं करते जिससे उनका business डूबने की कगार पर पहुँच जाता है इसलिए उधार के भी टाइम लिमिट देनी चाहिए दिये हुए उधार का हिसाब रखें इन सब पर ध्यान दे करी wholesale की किसी भी business को सबलता पूर्वक जमाया जा सकता है और उससे मुनाफ़ा कमा कर उससे अपने भवेश्य को उजवल बनाया जा सकता है अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो लाइक और शियर करें और ऐसे और business related वीडियो के लिए हमें comment करना ना भूलें